Hello dosto, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है shehzad और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ चार ऐसे डिवाइस जो कि बीस हज़ार रुपये के अंडर की रेंज में है। यहाँ पे दोस्तों मैंने हर एक कंपनी जो पॉपुलर है उसमें से मैंने तीन ब्रांड के phone सिलेक्ट किए हैं। यहाँ पे यहाँ पे दो रियलमी के डिवाइस है और दूसरे एक शाओमी का phone है और एक सैमसंग का phone है। यहाँ पे दोस्तों ये जो phone है वो काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन के साथ आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पे अगर बात कर लो रैम या फिर कह लो स्टोरेज वो वगैरह आपको अच्छे से देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे ये जो phone है बीस हज़ार रुपये के अंदर के रेंज में है, तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा पावर हाउस डिवाइस देखने को मिलेगा आपको। अगर चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक जरूर करें ताकि आप तक मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। दोस्तों आपको जो भी डिवाइस अच्छा लगे आप अपने हिसाब से रैंकिंग दे सकते हो, क्योंकि यहाँ पे हम बात करें यहाँ पे एज कंसर्न एज रैंकिंग, तो यहाँ पे दोस्तों जो रैंकिंग होती है वो आपके हिसाब से डिसाइड हो सकती है, क्योंकि आपको कौन से कैटेगरी के लिए कौन सा डिवाइस चाहिए वो आपके ऊपर प्रीफर करता है। दोस्तों जो सबसे पहला phone है वो है Redmi Note 9 Pro Max। तो कुछ बात करें उसके स्पेसिफिकेशन के बारे में तो आपको देखने को मिलेगा डिस्प्ले यहाँ पे 6.6 इंच का एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी बेहतरीन व्यूइंग एंगल से आप देख सकोगे। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें अगर प्रोसेसर की तो आपको देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 720G, जो कि गेमिंग वगैरह के लिए काफ़ी बेहतरीन प्रोसेसर है। आप अगर गेमिंग करना चाहते हो या फिर कह लो जो कैमरा की प्रोसेस होती है वो भी एक प्रोसेसर से रिलेटेड होती है, तो यहाँ पे दोस्तों प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है, तो आपको एक बेटर क्वालिटी की इमेज देखने को मिलेंगे। इसके साथ जो कैमरा है वो भी काफ़ी बेहतरीन है, जो अपर्चर है वो भी कम है, तो उसके हिसाब से एक बेहतरीन फोटो आप ले सकते हो इस डिवाइस में। दोस्तों दो वेरिएशन में ये डिवाइस है। यहाँ पे जो मैं बात कर रहा हूँ वो है सिक्स जी बी रैम का और आपको मिलेगा उसके साथ जो स्टोरेज वो है सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट हम बात करें उसकी बैटरी और पावर मैनेजमेंट के बारे में, तो यहाँ पे आपको एक मॉन्स्टर लेवल का बैटरी देखने को मिलता है जो कि पाँच हज़ार बीस एम एच का बैटरी है। और यहाँ पे हम बात करें चार्जिंग कैपेबिलिटी की तो यहाँ पे थर्टी थ्री वॉट का आपको चार्जर देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें अगर कैमरे की तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। यहाँ पे जो पहला लेंस है वो है 64 मेगापिक्सल का लेंस है। अगर हम बात करें उसके अपर्चर की तो एफ वन पॉइंट नाइन अपर्चर इसमें देखने को मिलता है। तो ओवरऑल जो दूसरे तीन कैमरे है उसके बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल और 5 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस और उसी के साथ 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ कैमरा सेंसर देखने को मिलता है। दोस्तों हम बात करें उसके फ्रंट कैमरे की तो यहाँ पे 32 मेगापिक्सल का आपको फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों ये जो स्पेसिफिकेशन है इसको एक पावर हाउस बना देता है। यहाँ पे जो पावर के बारे में बात करें, बैटरी बैकअप के बारे में बात करें या फिर चार्जिंग कैपेबिलिटी के बारे में बात करें तो ओवरऑल ये काफ़ी बेहतरीन डिवाइस हो जाता है। कि इसका जो price है सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये का ये डिवाइस है। यहाँ पे काफ़ी बेहतरीन ये डिवाइस हो जाता है इसके हिसाब से, जो कि अच्छा खासा आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, बैटरी एक अच्छा हो गया और एक रैम मल्टीटास्किंग के लिए बेहतरीन रैम देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों जो अगला डिवाइस है वो है Realme 6 Pro, जो कि सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का phone है। अठारह हज़ार रुपये का phone आपको ये मिलेगा। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी बेहतरीन कुछ स्पेसिफिकेशन है, वो मैं आपसे डिस्कस कर लूँ यहाँ पे पहले। तो यहाँ पे ये जो डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है 6.6 इंच का एलसीडी 19 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे हम दोस्तों अगर बात करें प्रोसेसर के बारे में तो यहाँ पे आपको प्रोसेसर मिलता है स्नैपड्रैगन 720G, अगेन वही प्रोसेसर है। काफ़ी बेहतरीन गेमिंग वगैरह जो मैंने आपको पहले बताया, कैमरा क्वालिटी सब कुछ अच्छा देखने को मिल जाएगा आपको। दोस्तों बात करें स्टोरेज के बारे में तो यहाँ पे आपको सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज देखने को मिलेगा और उसी के साथ सिक्स जी बी रैम देखने को मिलेगा, जो कि एक मल्टीटास्किंग के लिए बेस्ट ऑप्शन ये हो सकता है आपके लिए। दोस्तों हम बात करें अगर बैटरी एमएस की तो आपको मिलता है फोर थाउजेंड थ्री एमएच का बैटरी देखने को मिलता है और उसी के साथ थर्टीन वाट का फास्ट चार्जर सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और दोस्तों हम बात करें उसके कैमरे के बारे में तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। पहला जो लेंस है वो है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का और उसी के साथ जो दूसरा लेंस है एट मेगापिक्सल का और जो दूसरे दो लेंस है वहां पे आपको मिलता है ट्वेल्व मेगापिक्सल और दो मेगापिक्सल के लेंस देखने को मिल जाते हैं यहाँ पे, जो कि काफ़ी कुछ अच्छा रिजल्ट देगा आपको। ओवरऑल एक अच्छा बेहतरीन इमेज कैप्चर कर सकते हो आप इससे, या फिर आप कह लो वीडियो शूट करना चाहते हो कुछ आउटसाइड इंडोर, वो भी अच्छे खासे रिजल्ट देखने को मिलेंगे आपको इसमें। यहाँ पे दोस्तों इसकी जो आगे की आंख है, यहाँ पे दो आंखें हैं जो कि काफ़ी बेहतरीन इसकी आंखें दी गई है। इसमें एक 16 मेगापिक्सल का है और दूसरी जो लेंस है वो है 8 मेगापिक्सल के साथ आपको देखने को मिलते हैं। ड्यूअल कैमरा लेंस देखने को मिलता है और काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे इसमें। यहाँ पे दोस्तों ये जो स्पेसिफिकेशन है इसको भी एक बेहतरीन डिवाइस बनाते हैं। यहाँ पे दोस्तों जो अगला डिवाइस है वो है Samsung galaxy m31, जो कि थोड़ा सा कॉस्टली है। अगर देखने जाए तो उसके जो स्पेसिफिकेशन है वो काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन यहाँ पे कुछ कुछ माइनस पॉइंट है, उसकी वजह से मुझे लगता है कि ये थोड़ा सा कॉस्टली हो जाता है। यहाँ पे दोस्तों ये जो phone है वो अठारह हज़ार नौ सौ नब्बे रुपये का phone है, यानी समझ लो कि उन्नीस हज़ार रुपये का ये phone आपको मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम बात करें उसकी कुछ स्पेसिफिकेशन की, तो यहाँ पे आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है सिक्स पॉइंट फोर इंच का F S D plus display देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें हम प्रोसेसर की, तो प्रोसेसर आपको अच्छा खासा देखने को मिलता है, सैमसंग जाइनॉक्स नाइन सिक्स डबल वन देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा एक प्रोसेसर है। पबजी वगैरह स्मूथली चलेगा और काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाएगा आपको। यहाँ पे रैम आपको देखने को मिलता है six G B RAM with one twenty eight G B storage आपको देखने को मिल जाता है। फिर दोस्तों हम बात करें उसकी बैटरी की, तो यहाँ पे आपको मिलता है सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी और उसी के साथ फिफ्टीन वाट का आपको चार्जर देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें अगर कैमरे की, तो यहाँ आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। इसका जो पहला लेंस है वो 64 मेगापिक्सल का लेंस है, जो कि अपर्चर उसका काफी अच्छा है, एफ वन पॉइंट एट अपर्चर देखने को मिलता है। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें दूसरे तीन कैमरे की, दूसरे तीन कैमरे की और तीन कैमरे की, तो जो यहाँ पे तीन कैमरे है वो है एट मेगापिक्सल का एक वाइड एंगल देखने को मिलता है आपको, ultra wide angle camera lens देखने को मिलता है और उसी के साथ जो दूसरे दो लेंस है वो फाइव फाइव मेगापिक्सल के देखने को मिलते हैं, जो कि एक मैक्रो लेंस है और एक डेप्थ लेंस देखने को मिल जाता है आपको। तो दोस्तों हम बात करें अगर उसके सेल्फी कैमरे की, तो यहाँ पे आपको मिलता है बत्तीस मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी के फोटोज निकाल सकते हो आप इससे। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें अब ओवरऑल इस डिवाइस के बारे में, तो ये जो काफ़ी बेहतरीन स्पेसिफिकेशन मैंने आपको बताया वो काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन एक माइनस पॉइंट लग रहा है यहाँ पे, जो कि सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी एम एच है और उसी के साथ जो फिफ्टीन वाट का फास्ट चार्जर है, तो मुझे ये लगता है कि ये फिफ्टीन वाट के चार्जर को आप झेल नहीं सकोगे, क्योंकि ये बहुत ही इरिटेशन करेगा। जो छः हज़ार एम एच का बैटरी है उसको चार्ज करने में ये कम से कम एटलीस्ट ढाई घंटे या तीन घंटे अप्रोक्सीमेटली ढाई से तीन घंटे ले लेगा। तो यहाँ पे दोस्तों मुझे ये लगता है कि अगर फिफ्टीन वाट के जगह एटीन वाट का चार्जर होता तो अच्छा खासा चार्जिंग कैपेबिलिटी देखने को मिल जाती है हमें। दोस्तों जो अगला phone है वो रियलमी का XT है, जो कि सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का phone है। ये जो डिवाइस है दोस्तों वो काफ़ी बेहतरीन डिवाइस है। यहाँ पे रैम फोर जी बी का है, लेकिन फोर जी बी रैम इनफ है, मोर देन इनफ है। जो अगर पबजी वगैरह खेल रहे हो तो भी बहुत ज़्यादा रैम है, कुछ दिक्कत नहीं होगी यहाँ पे। तो यहाँ पे दोस्तों आपको मिलता है F S D plus super AMOLED display, जो कि सिक्स पॉइंट फोर इंच का डिस्प्ले है। उसी के साथ बात करें अगर हम प्रोसेसर की, तो क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन हंड्रेड ट्वेल्व देखने को मिलता है, जो एक क्वाइट स्मूथ प्रोसेसर है, काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। हैंगिंग वगैरह का उतना इश्यू नहीं आएगा यहाँ पे। यहाँ पे दोस्तों हम बात करें अगर उसकी बैटरी लेवल की, तो आपको मिलता है फोर थाउजेंड एम एच का बैटरी और उसी के साथ ट्वेंटी वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको sixty four G B internal storage देखने को मिल जाता है। और उसी के साथ हम बात करें कैमरे के बारे में, तो यहाँ पे आपको क्वाड कैमरे का सेटअप देखने को मिलता है। अगेन यहाँ पे वन पॉइंट एट अपर्चर के साथ सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का पहला लेंस आपको जो वाइड एंगल देखने को मिलता है वो काफी बेहतरीन लेंस यहाँ पे देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों जो दूसरे तीन लेंस है वहाँ पे आपको देखने को मिलता है एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा, जो कि एफ टू पॉइंट थ्री अपर्चर के साथ है। और यहाँ पे दूसरे और दो कैमरे हैं जो कि दो दो मेगापिक्सल के हैं, एक मैक्रो लेंस और एक डेप्थ कैमरा देखने को मिल जाता है। यहाँ पे दोस्तों ये जो कैमरे है वो काफी अच्छे कैमरे देखने को मिल जाता है, जो अच्छा खासा सेटअप देखने को मिलता है यहाँ पे। यहाँ पे दोस्तों जो सेल्फी कैमरा है वो सिक्सटीन मेगापिक्सल का, जो कि एफ टू पॉइंट जीरो अपर्चर के साथ देखने को मिलता है। तो काफ़ी बेहतरीन डिवाइस हो जाता है, जो स्पेसिफिकेशन है वो अच्छे खासे देखने को मिलता है। प्रोसेसर थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा डाउन हो रहा है, लेकिन ये जो प्रोसेसर है वो भी एक डिसेंट लुक देता है, यहाँ पे अच्छा खासा रन करता है। गेमिंग वगैरह कह लो या फिर वीडियो व्यूइंग कह लो, वो अच्छे खासे रन हो जाएंगे यहाँ पे। तो ये भी एक ओवरऑल अगर आप चाहते हो सुपर एमोलेड डिस्प्ले और उसी के साथ कुछ अच्छा व्यूइंग एंगल चाहिए आपको, तो ये डिवाइस भी आप ले सकते हो। तो दोस्तों यही था कुछ आज के इस वीडियो में जो मैंने आपके साथ शेयर किए चार डिवाइस जो आप अगर लेना चाहते हो ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर, तो ये डिवाइस आप ले सकते हो, काफ़ी बेहतरीन डिवाइस है। ओवरऑल जो स्पेसिफिकेशन है वो बेहतरीन हो जाते हैं तो डिवाइस भी एक बेहतरीन निकल के आता है। यहाँ पे कोई phone पसंद आए तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो। मैं मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में, तब तक के लिए peace be upon you, peace.